याउ अगलोफ्रेंट साथ एलोफ्रेंड वेलकम टू सुर्या क्लासिस आईए हम अपने इस वीडियो लेचर को श्टार्ट करते हैं इस वीडियो लेचर में हम लोग डिसकस करने वाले हैं ट्रेविलिंग टूरिंग वलिडे होम एक्सपेंडिचर के बारे में क्या होता है एक फ्रेंड एक इंप्लोईर जो होता है अपने इंप्लोई को एक इंप्लोईर अपने इंप्लोई को बेनिफिट प्रोवाइड करता है हॉलीडे पर जब हॉलीडे होता है इंप्लोई का है तो वो कहां जाता है वहां कहीं पिकनिक मनाने जा सकता है कहीं ट्रिव के उपर या holiday home यहाँ पर हम home के साथ holiday भी जोड़ लेते हैं holiday home होता है जो कि holiday मनाते समय holiday मनाते समय अगर कोई hotel लिया गया होगा employee के दोरा या कोई other apartment लिया गया होगा या other कोई home लिया गया होगा केवल होके बार during the holiday period के लिए तो उसके उपर जो expenses employee ने किया है उसको meet out करने के लिए उसको उस burden को कम करने के लिए employer क्या होता है कुछ reimbursement करता है ठीक है तो उसका income tax act में क्या tax treatment किया जाएगा उसके बारे में हम लोग discuss करने वाले है यहाँ पर यहाँ गया है यहाँ बता गया है employer सिर्फ वह सिर्फ employee को ही नहीं employee के किसी house household member को भी यह facility provide कर सकता है ओके आईए देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा गया है बताया गया है Festive Valuation of perquisite in respect of traveling, touring, holiday home or any other expenses Paid for or born or reimbursed by the employer for any holiday live, holiday availed. Holiday award by the employer or any member of his household is taxable in the end of all employees इसा भी employee के हेंड में टेक्सेबल परकूजेट होगा जिसका हम calculation किस तरह से करेंगे यहाँ पर बताया गया है देखिए क्या होता है कि जो traveling, touring या holiday home की facility जो provide कहीं गई है employer के द्वारा अपने employee को या employee के किसी household member को वह employee के हेंड में taxable होगी all employee के हेंड में taxable होगी यहाँ specific employee या other than specific employee को हम categorize नहीं करेंगी ठीक है सभी employee के हेंड में taxable ही होगी परकूजेट तो कहा गया है case taxable value of परकूजेट कहा गया where such facility is maintained by employer and is not available uniformly to all employee कहा गया अगर इस तरह की facility को maintained किया जाता है employer के द्वारा इसका मतलब की employer खुद का owner है जैसे अगर traveling की facility प्रवाइड की जा रही है या home जो हता है na holiday home की facility प्रवाइड की गई है उसका owner कौन है उसका owner खुद employer है और यह जो facility प्रवाइड की जारियन not available uniformly to all employee मिस किसी किसी employee को इस तरह की facility प्रवाइड की जाती है सभी employee को इस तरह की facility प्रवाइड नहीं की जाती है तो क्या होगा कहा गया national cost of such facility हम national cost लेंगे national cost क्यों सी cost होगी कहा गया है in other words value value at which such facility are offered by other agency to the public हम देखेंगे कि same facility same facility other agency कितने रुपे में public को offer कर रही है ठीक है हम suppose कर लिए यहाँ पर एक हम है employer का ठीक यहाँ पर वह अपने employee को holiday home की facility प्रवाइड कर रहा है तो हम देखेंगे कि उसके पास में जो other agency है वह कितने रुपे में public को facility प्रवाइड कर रही है तो जो other agency जतने रुपे में public को यह facility प्रवाइड कर रही है उतने रुपे हम माल लेंगे national cost ठीक है हम यह माल लेंगे उतने रुपे की value की facility employee को employer के द्वारा दी जा रही है अगर बात करते हैं second point की तो यहां पर बताया गया है where the employee is on official tour कहां पर है official tour है यानि office का tour गया गया ओफिस का tour official tour होता है जो uniformly वो सभी employee के लिए होता ना official tour अगर office की तरफ से अगर टूर गया है तो सभी employee के लिए होता है कहां गया and the expenses are incurred in respect of any member of his household accompanying him यहां पर member of his household के बारे में बताया जा रहा ठीक यहां पर employee के बारे में नहीं बता जा रहा है यहां पर member of his household के बारे में बता जा रहा है कहा गया है the amount of expenditure so incurred for the accompanying member of his household जो member के ऊपर जतने रुपे का expenses किया गया होगा उससे हम क्या मानेंगे उससे हम value of percusers माल लेंगे कहा गया यहां पर member of his household दिया गया है अगर employee के ऊपर कोई expenses किया गया होगा at the time of official tour तो वह उसे हम percusers employee के हैंड में percusers नहीं मानेंगे ठीक अगर सपोच करिए official tour जा रही है ठीक है official तो जा रही है इसमें अगर employee होगा तो employee के ऊपर जितना भी expenses employer के द्वारा गया गया होगा उसे हम percusers नहीं मानेंगे लेकिन employee के किसी household member के ऊपर household member के ऊपर जितना expenses किया गया होगा employer के द्वारा ओर taxable percusers हो जाएगा in the hand of employee सब्सक्राइब करें अब आई बात करते हैं विए एनी ऑफिस्यल टूर इज इस्टेंड़ एज एव वेकेशन तहां ज्या और सिसे टूर गया था ओफिसेल टूर हमारा टेंडे का था लेकिन इसे इसे कर दिया गया फिप्टिन दे के लिए और यह जो फ्याइफ ज्या हो है यह क्या है यह विकेशन हो गया है ठीक है किए गाहिए दा बैलु विल बी लिमितेड टूदी इक्स्पेंसेश इंकड इन रिले संटos अच एक्सेंडिड पीरियड और इस्टे और विकेशन जो यह इस्टरा इंप्लायर ने इंप्लाई के ऊपर या इंप्लाई के किसी हाउस होल्ड मेंबर के ऊपर की है तो वह हमारा expenses क्या हो जाएगा पर कुजस माना जाएगा और इंप्लाई के हैं में taxable होगा केवाल वा केवाल extended period का ठीक है और कहा गया in any other cases में other cases में क्या होगा कहा गया amount incurred by the employer जो भी जो भी amount incurred किया जाएगा employer के दवारा वह employee के हैं में taxable प्रकुयर्स हमारा हो जाएगा उसकी value हमारी employee के हैं में taxable की जाएगी अब कहा गया notes any amount charged from employee shall be reduced from the above determined value जो भी हमने उपर value को determined किया है उसमें उस amount को reduced किया जाएगा जो amount employer ने employee से charge कर लिया है second point the above provisions are not applicable in case of leave travel concession कहा गया leave travel concession जो हमारा होता है एक अलग हमारा है जो कि हमने पहले ही इसको discuss कर लिया है तो उस यहाँ पर इन दोनों में different करना होगा अलग होता है और यह हमारा traveling touring and holiday home की जो facility holiday पर परवाइट की जाती है ओ अलग case होता है तो इस video lecture में हम लोग यहीं तक discuss करते हैं और आगे की video लेचर में हम discuss करने वाले हैं बेल्वेशन आप परकुजर्स इन रिस्पेक्ट आफ फ्री मिल्स तब तक के लिए थैंकू थैंकू फर वाचिंग माई वीडियो